Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चार अलग अलग दिल्ली पब्लिक स्कूल से टीचर रिक्रूटमेंट एडवर्टीजमेंट रिलीज हुई हैं। ऑल सब्जेक्ट है। अगर आप जॉब अपॉर्चुनिटी सर्च कर रहे हैं तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है। पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी, इसके अलावा और भी मल्टीपल वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। बहुत सारी वैकेंसीज हैं। प्राइम लोकेशन में जितने भी चार दिल्ली पब्लिक स्कूल हैं सभी प्राइम लोकेशन में, और इनकी जो सैलरी है वो सेवेंथ पे कमीशन के हिसाब से देंगे। पर्क्स भी देंगे, मतलब गवर्नमेंट पे स्केल देने के साथ साथ ये गवर्नमेंट रूल्स के हिसाब से जो महंगाई भत्ता, डियरनेस अलाउंस, प्रोविडेंट फंड है, लीव इनकैशमेंट, ग्रेचुटी देंगे फाइव इयर्स के बाद, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल कराएंगे। एंड आप जो भी कैंडिडेट ज्वाइन होते हैं फाइनली उनके दो किड्स को फ्री एजुकेशन भी अवेलेबल कराएंगे फैसिलिटी। बाकी डिटेल ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है, तो बाकी डिटेल आगे वीडियो में चेक कर लेते हैं। तो ये एडवर्टीजमेंट है, सबसे लोअर पार्ट में इन्होंने लिखा है पे स्केल देंगे, जो मैंने थंबनेल पे भी लगाया, पे स्केल गवर्नमेंट पे स्केल अभी सेवेंथ पे कमीशन चल रहा है उसके हिसाब से देंगे। ये PF means provident fund, DA देंगे, महंगाई भत्ता, dearness allowance, leave encashment, gratuity, free transport and free education to two kids of confirm staff. तो कंफर्म भी करते हैं, मतलब शुरू में तो कंफर्म नहीं करते ना, आजकल कि कहीं भी आप काम करोगे तो दो तीन चार पाँच साल जब आप काम कर लेते हैं तब कंफर्म कर देते हैं कैंडिडेट्स को। तो सबसे पहले प्री प्राइमरी यानी एनटीटी के लिए भी वैकेंसी है, nursery trained graduate with diploma और degree in early childhood education, तो D E C E D E C E करके जो क्वालिफिकेशन होती है उसमें डिग्री या डिप्लोमा है तो अप्लाई कर सकते हैं। पीआरटी ऑल सब्जेक्ट्स है, तो चार डीपीएस में सब जगह यही वैकेंसी है, सेम पीआरटी ऑल सब्जेक्ट है, graduate with B BEd apply कर सकते हैं, सीटेट टेट की कोई ज़रूरत नहीं होती है डीपीएस में। ट्रेन ग्रेजुएट टीचर में भी ऑल सब्जेक्ट है, तो स्कूल ऑप्शन मिलेगा जहां आप अप्लाई करेंगे ना वहां पे आपको सब्जेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, कहाँ अप्लाई करना है, कैसे एडवर्टीजमेंट देखनी है, सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो के एंड तक आप देखेंगे तो इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। अभी आप देख रहे हैं अगर आपके पास बीएड है, ग्रेजुएट है तो आप पीआरटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं पीआरटी के लिए। Pre primary teacher and PRT के लिए फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं। टीजीटी में ग्रेजुएट होना है, बीएड होना है और रिलेटेड सब्जेक्ट में graduation and BEd and three years experience मांग रहे हैं। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए भी पोस्ट ग्रेजुएशन या मास्टर डिग्री विद बीएड या फिर एमएड, मिनिमम बीएड होना चाहिए एंड थ्री इयर्स एक्सपीरियंस मांग रहे हैं इलेवन ट्वेल्व को पढ़ाने का। तो सब्जेक्ट की ऑप्शन, सारे सब्जेक्ट की ऑप्शन आपको मिलेगी, ये ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल पे चलेंगे, देखेंगे। इसके अलावा जो है ना वेलनेस टीचर की भी वैकेंसी है और भी कुछ मल्टीपल वैकेंसीज हैं। वेलनेस टीचर की वैकेंसी है और साथ में मास्टर इन साइकोलॉजी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं टू इयर्स एक्सपीरियंस के साथ। Computer, music, art and craft, dance, language teacher, Sanskrit, French, physical education, lab assistant, theatre, admin में accountant, state manager, transport manager, IT manager, safety officer, HR, PRO, front desk executive. तो ये अदर वैकेंसीज में जो म्यूजिक, आर्ट, क्राफ्ट, डांस वगैरह, संस्कृत, फ्रेंच, इसमें कंप्यूटर, इसमें तो कोई फ्रेशर भी अप्लाई करना चाहेंगे तो कर सकते हैं। अब देखेंगे ये कि वैकेंसीज जो चार अलग अलग दिल्ली पब्लिक स्कूल हैं, वैकेंसीज हैं कौन कौन से जगह से। तो सबसे पहले जो वैकेंसी है दिल्ली पब्लिक स्कूल वाराणसी से, कोई भी एक वेबसाइट विजिट कर लेंगे तो वाराणसी से वैकेंसी एक है। उसके बाद दिल्ली पब्लिक स्कूल नासिक, वाराणसी मतलब उत्तर प्रदेश से, पहले तो एक उत्तर प्रदेश वाराणसी से वैकेंसीज हैं, ये यूपी में है। दूसरा जो है ना सेम, मतलब इनका एक ग्रुप है और अलग-अलग जगह पे, तो एक ही पोर्टल से चारों डीपीएस के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। चार में से जो भी आपको जहाँ पे आप रहते हैं या जो आपका प्रेफर्ड लोकेशन है उसके लिए एक ही पोर्टल है, सेम पोर्टल है, उससे ही अप्लाई कर सकते हैं। सेकेंड वैकेंसी जो दिल्ली पब्लिक स्कूल नासिक से, नासिक महाराष्ट्र में है। थर्ड वैकेंसी आई हुई है दिल्ली पब्लिक स्कूल लावा नागपुर से, ये वेबसाइट है। तो लागा, लावा नागपुर भी महाराष्ट्र में ही है। और एक और जो है vacancy Delhi public school Hinjawadi, Hinjawadi भी महाराष्ट्र में। तो तीन जो दिल्ली पब्लिक स्कूल है, हिंजावाड़ी महाराष्ट्र में है, लावा नागपुर महाराष्ट्र में है, नासिक महाराष्ट्र में और उत्तर प्रदेश में। तो ये चार डीपीएस हैं, इनकी वैकेंसीज हैं। कैसे पता चलता है, जैसे आप इसमें अप्लाई के लिए जब जाएंगे, last date to apply thirtieth September. देखिए इसमें क्या है ना कि ये एडवर्टीजमेंट तो मेरे पास बहुत पहले से है, तकरीबन पंद्रह बीस दिन से ये एडवर्टीजमेंट मेरे पास है, लेकिन मैंने इसलिए शेयर नहीं किया क्योंकि इसमें फाइव हंड्रेड रुपीज़ फीस है। मेरी कोशिश ये रहती है कि जहाँ पर फीस बहुत ज़्यादा है या फीस ले रहे हैं वो वीडियोस बनाकर मैं उसको प्रमोट नहीं करना चाहती। लेकिन अब बहुत सारे कैंडिडेट ऐसा भी लिखते हैं कमेंट सेक्शन में कि आप इन्फॉर्मेशन शेयर कर दो, फिर अप्लाई करना है या नहीं करना है हम डिसाइड करेंगे। तो ये आपका बिल्कुल कम्प्लीटली आपका डिसीजन होगा, आपको अप्लाई करना है या नहीं करना है। फ़ी प्रमोशन मैं नहीं करती, मुझे खुद पसंद भी नहीं है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन टीचर्स से फ़ी, खास करके प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, चाहे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन कितना ही अच्छा है, अगर वो प्राइवेट है तो उसको फ़ी चार्ज नहीं करना चाहिए, लीगली मुझे भी गलत लगता है। बट जो भी है यहाँ पर अप्लाई करने के लिए ये ऑप्शन जब आप क्लिक करेंगे तो सेलेक्ट ब्रांच करेंगे तो चारों आपको ऑप्शन आ जाएंगे। डीपीएस वाराणसी में अप्लाई करना चाहते हैं या डीपीएस नासिक में अप्लाई करना चाहते हैं, डीपीएस नागपुर लावा में अप्लाई करना चाहते हैं या डीपीएस हिंजावाड़ी में अप्लाई करना चाहते हैं। जैसा उन्होंने एडवर्टीजमेंट में दिखाया, पीआरटी एंड जो प्री प्राइमरी सेक्शन के टीचर हैं उसके लिए तो फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं। बाकी में तीन साल एक्सपीरियंस मांग रहे हैं। बाकी मिसलिनियस कैटेगरी के टीचर्स के लिए एक्सपीरियंस नहीं ले रहे। तो डीपीएस वाराणसी फॉर एग्जांपल एक क्लिक कर लेते हैं इसमें। अब यहाँ पर आपको आ जाता है ये portal, staff recruitment form, instruction, personal information, qualification and experience complete. तो ये चार स्टेजेस रहेंगे फॉर्म फिल करने के। फाइव हंड्रेड रुपीज़ फीस लेते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है कि आप फीस पे करेंगे तो ये आपको शॉर्टलिस्ट करेंगे, बुलाएंगे, ये सब इसमें रिस्क रहता है। हो सकता है कि आपका पाँच सौ रुपया वेस्ट चला जाए, ये शॉर्टलिस्ट ना करें आपको। थर्टीएथ सितंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें पहले तो इंस्ट्रक्शंस पढ़ने बोला, I have read and agree to abide by the instructions mentioned above by the authorities of the school. तो आप इसको करेंगे ओके प्रोसीड, और फिर आपके लिए जो है ना, जो भी रेड एस्ट्रिक जिसमें भी है वो तो आपको फिल करना ही पड़ेगा। तो अब यहाँ से पर्सनल इन्फॉर्मेशन वाला पेज ओपन होता है, इसमें आपको सारी अपनी पर्सनल डिटेल्स जो ये मांग रहे हैं, जैसे ग्रेड अप्लाइड फॉर है तो पीआरटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, डोमेन मांग रहे हैं तो डोमेन पीआरटी के लिए क्या है, जो जो पोस्ट है ना सब्जेक्ट वो दिखेंगे आपको सारे के सारे, dance, English, French, Hindi, library, maths, music, other, science वगैरह। तो ये है पीआरटी के लिए नहीं अप्लाई करना आपको, टीजीटी के लिए करना है, तो आप टीजीटी क्लिक करेंगे। फिर इसमें सब्जेक्ट्स के ऑप्शंस आ जाएंगे। टीजीटी में art, craft, biology, business studies, chemistry, computer, economics, English, environmental science, French, geography, Hindi, history, history, civics, maths, physical education, physics and science. तो इतनी सारी वैकेंसीज हैं, और भी हो सकती हैं क्या, इतनी तो मुझे स्क्रीन पर नजर आ रही है। तो टीजीटी के लिए हो गया। अब अगर आपको लग रहा है नहीं टीजीटी के लिए नहीं पीजीटी के लिए अप्लाई करना है, किसी को है ना पीजीटी, तो इसमें भी सब्जेक्ट के ऑप्शन आप चेक कर सकेंगे। पीजीटी पे आप क्लिक करते हैं तो आपको सारे सब्जेक्ट के ऑप्शन आ जाते हैं। इसमें सबसे पहले accountancy, art and craft, biology, business studies, chemistry, commerce, computers, ICT, economics, English, environmental science, French, geography, Hindi, history, informatics practices, legal studies, mathematics, music, vocal, other, physical education, physics, political science, psychology, Sanskrit, science. तो इतने सारे जो सब्जेक्ट्स हैं ना, ये सारे हैं आपके पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए। इसके अलावा और भी कई सारे ऑप्शंस इन्होंने दे के रखे, pre primary, other, wellness teacher, admin. तो जो भी आपको अप्लाई करना है यहाँ से आप सेलेक्ट करके अप्लाई कर सकते हैं। पहले पेज में आपने स्कूल तो सेलेक्ट कर ही लिया है। तो ये आपके रिक्रूटमेंट पोर्टल है जहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं अपने प्रेफर्ड लोकेशन के लिए। तीन लोकेशन, नासिक जो है महाराष्ट्र में मैंने बताया, लावा नागपुर महाराष्ट्र में है, और डीपीएस हिंजवडी महाराष्ट्र में है, और एक उत्तर प्रदेश डीपीएस वाराणसी से। तो अब तीनों की एडवर्टीज, कोई भी एक वेबसाइट आप विजिट कर ले डीपीएस वाराणसी, उस पर ही आपको जो है ना जो एडवर्टीजमेंट है वही सेम एडवर्टीजमेंट तीनों पे है, चारों डीपीएस पे, फोर डीपीएस जो मैं कवर कर रही हूँ उस वीडियो में, वो चार डीपीएस में जो है ना सेम वैकेंसीज आपको नजर आने वाली हैं। तो चलिए एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ कैसे आप देख पाएंगे। सबसे पहले आप मेरे इस यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करके चेक कर लें। लिंक आपको एक मिलती है डीपीएस वाराणसी की, सपोज मिल जाती है आपको लिंक।
देखिए ये डीपीएस वाराणसी मैंने ओपन किया, जैसे डीपीएस वाराणसी का मैंने पेज ओपन किया, लिंक ओपन किया, पॉपअप ओपन हो रहा है, पॉपअप में ही we are hiring DPS Varanasi is looking for individuals वगैरह वगैरह लिखा है। वैकेंसीज आर ओपन 2025-26। अब परमानेंट है नहीं है, देखिए परमानेंट मतलब शुरू में तो परमानेंट नहीं करते हैं। कहीं भी आप काम करेंगे, प्राइवेट स्कूल है, अच्छा स्कूल है, कहीं भी आप काम करेंगे तो सबसे पहले तीन से चार साल आपको ऐसे ही रखते हैं, कॉन्ट्रैक्ट पर ही रखते हैं। बाद में उनको लगता है चार साल काम करने के बाद कि हाँ ये कैंडिडेट परमानेंट करने लायक है, अच्छा है, इसका काम करने का तरीका वगैरह सब अच्छा लग रहा है, तो वो परमानेंट करते हैं। ऐसा बात ऐसी बात नहीं है कि नहीं करते हैं परमानेंट, बट वो बहुत ही जो है ना डाइसी रहेगा, कर भी सकते हैं परमानेंट, नहीं भी कर सकते हैं। तो डीपीएस वाराणसी पर तो अगर आपको एडवर्टीजमेंट देखना है तो बस कुछ नहीं, लिंक क्लिक करें, पॉपअप ओपन होगा, इस पे ही सारी एडवर्टीजमेंट की डिटेल, नीचे जो है लास्ट डेट दी हुई अप्लाई, इस पर क्लिक करेंगे तो पोर्टल एप्लीकेशन की ये रिक्रूटमेंट फॉर्म ओपन हो जाएगी। चार ऑप्शंस मिलेंगे आपको, डीपीएस वाराणसी, डीपीएस नासिक, नागपुर लावा, हिंजावाड़ी, जिसमें अप्लाई करना चाहें कर सकते हैं। डीपीएस नासिक में अगर आप जाना चाहें, एक डीपीएस वाराणसी से ही काम हो रहा है एप्लीकेशन का, लेकिन आपको लग रहा है नहीं वाराणसी नासिक के पेज पे जाके देखना है, तो आप जाके देख सकते हैं, ना, नासिक वाले पेज पे भी देख सकते हैं। इसमें भी कहीं ना कहीं एडवर्टीजमेंट या फिर अप्लाई लिंक कुछ तो दिया रहेगा। तो ये डीपीएस नासिक वाली पेज है, इसमें भी कहीं ना कहीं एडवर्टीजमेंट आपको देखने को मिल जाएगी। तो डीपीएस नासिक में भी आप अगर क्लिक करेंगे सबसे वेबसाइट पर, सबसे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो करियर्स है, और करियर्स पे क्लिक करते ही आपको पोर्टल ओपन हो जाती है, सेम पोर्टल ओपन होती है। तो डीपीएस नासिक पे भी आप चेक कर सकते हैं। डीपीएस लावा नागपुर पे आप आते हैं तो ये देखें, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने से यहाँ पर आपको एक रिक्रूटमेंट फॉर्म नजर आता है। ये रिक्रूटमेंट फॉर्म क्लिक करेंगे तो सेम पोर्टल ओपन हो जाएगी। फिर वही जो मैंने आपको अप्लाई एप्लीकेशन पोर्टल दिखाया, यही पोर्टल ओपन हो जाएगी। तो लावा नागपुर पे भी अवेलेबल है रिक्रूटमेंट फॉर्म, एडवर्टीजमेंट यहाँ नहीं दिख रही, इसमें डायरेक्ट फॉर्म दिखेगा। इसके बाद हिंजावाड़ी में भी अगर आप आते हैं तो यहाँ पर भी आपको पॉपअप ओपन हो रहा है। देखें जैसे ही आप हिंजावाड़ी पे जाते हैं तो पॉपअप ओपन हो गया, we are hiring, same advertisement आपको देखने को मिल रही है। तो चारों ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, किसी से भी आप अप्लाई कर सकते हैं।